हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Priya and you are all welcome to the DK Gupta online videos for government exam. And आज हम इस वीडियो में शुरू करेंगे साइंस के बारे में, मतलब कि साइंस से रिलेटेड टॉपिक जो आपके डीएसएसबी में पेपर टू में बहुत इंपॉर्टेंस रखते हैं। वैसे तो अगर आप पढ़ना चाहो तो एनसीईआरटी पढ़ सकते हो, क्योंकि एनसीईआरटी में से आपको पता है ज़्यादा सिलेबस कवर होता है। तो मैंने छोटा सा एक कोर्स बनाया है कि जिसमें आप कवर कर सको आपके एनसीईआरटी, एनसीईआरटी को ध्यान में रखते हुए कि आपके कैसे क्वेश्चंस आते हैं डीएसएसबी में। तो देखिए पहले सिलेबस डिस्कस कर लेते हैं हम कि कैसे कौन-कौन से चैप्टर आते हैं। पहला है आपका फूड एंड न्यूट्रिशन, सेकंड है आपका materials of daily use, third है आपका ह्यूमन फिजियोलॉजी, फोर्थ है आपका द लिविंग वर्ल्ड, फिफ्थ है आपका natural resources and natural phenomena, and sixth है आपका इलेक्ट्रिकल करंट एंड मैग्नेटिज्म। देखो ये जो सिक्स चैप्टर है ये तो आपके साइंस से रिलेटेड है, साइंस पेडागॉजी भी आती है, तो उसका भी एक बार सिलेबस देख लेते हैं कि साइंस पेडागॉजी में क्या क्या आएगा, आप मतलब आप क्या क्या सीखोगे साइंस पेडागॉजी में और आपके क्वेश्चंस कैसे आएंगे साइंस पेडागॉजी में। अब देखिए साइंस पेडागॉजी में कौन कौन से चैप्टर इंक्लूड होते हैं। फर्स्ट है आपका natural and scope of science, second है आपका aims and objectives of teaching science, third है आपका करिकुलम इन साइंस, फोर्थ है आपका methods and techniques of teaching science, fifth है आपका application of audio visual aids and technology in teaching science, and sixth है आपका concept formation and learning in science. मतलब आप देखो तो ओवरऑल आपको ट्वेल्व चैप्टर कवर करने हैं, सिक्स आपकी जनरल साइंस में और सिक्स चैप्टर आपकी साइंस पेडागॉजी में। इसके हर चैप्टर के ख़त्म होने के बाद मैं आपको कुछ क्वेश्चंस करवाऊंगी और उसके अकॉर्डिंगली मैं प्रीवियस ईयर के भी साइंस के क्वेश्चंस करवाऊंगी ताकि आपको मोर क्लियर होए चीज़ें और आपको पता चले कि कैसे क्वेश्चंस आएंगे और आपको कैसे क्वेश्चंस पढ़ने हैं। तो देखिए आज हम शुरू करेंगे आपकी जनरल साइंस, ठीक है, जो साइंस के नॉर्मल चैप्टर है वो। तो आज हम पहला चैप्टर करेंगे जो है आपका फूड एंड न्यूट्रिशन के अकॉर्डिंग। तो पहला चैप्टर है आज हमारा फूड एंड न्यूट्रिशन। तो आइए शुरू करते हैं ये वीडियो। अब आपका पहला चैप्टर देखते हैं, देखिए क्या है, देखिए क्या लिखा है। फूड चैप्टर शुरू कर रहे हैं आज हम। पहले हम फूड के बारे में पढ़ेंगे। एनी न्यूट्रिशियस सब्सटेंस, न्यूट्रिशियस मतलब पौष्टिक, सब्सटेंस मतलब पदार्थ। तो any nutritious substance that people और एनिमल ईट और ड्रिंक, ऐसे पौष्टिक सब्सटेंस जो पीपल मतलब हम एनिमल्स खाते हैं या पीते हैं, और that plants absorb in order to maintain life, absorb मतलब सोख लेना, और कुछ प्लांट्स और ऐसे प्लांट्स जो एब्जॉर्ब करते हैं in order to maintain life and growth is called food. और ऐसे कुछ पदार्थ जो प्लांट अपने अंदर ले लेते हैं किस लिए, मेंटेन लाइफ करने के लिए, उस ग्रोथ ऑफ फूड। मतलब जैसे आपने देखा होगा ट्री, ट्री होता है उसमें फल देखे होंगे, तो दैट इज़ योर फूड, ठीक है। तो क्या बोला इसमें, any nutritious substance that people और एनिमल्स ईट और ड्रिंक और that plants absorb in order to maintain life and growth is called your food. Food can be sourced from both plants and animals. Source का मतलब होता है स्रोत, मतलब फूड का जो स्रोत है वो किसमें से है, बोथ प्लांट्स और एनिमल में से है। And has several components, and कुछ कंपोनेंट्स मतलब अंग, कुछ आपके सेवरल अंग है, which provide the requisite nutrition to the consumer. Requisite मतलब नेसेसरी, मतलब अपेक्षित न्यूट्रिशन आप प्रोवाइड करोगे कंज्यूमर को। मतलब फूड ऐसा आपका फूड पौष्टिक पदार्थ है जो हमें एनिमल और पीपल खाते हैं, पीते हैं और प्लांट एब्जॉर्व करते हैं अपने अंदर ताकि वो एक लाइफ को मेंटेन करे और ग्रोथ करे, ठीक है। और फूड जो क्या है, एक स्रोत है जो हमें प्लांट्स और एनिमल दोनों से मिलता है और उनके कुछ सेवरल अंग है। एंड क्या करता है, प्रोवाइड क्या करता है, एक नेसेसरी न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है किसको, कंज्यूमर को। मतलब हम जो से लेते हैं अपने अंदर, खाते हैं, हमें एक न्यूट्रिशन चीज़ प्रोवाइड करता है फूड। अब जैसे कि देख सकते हो ऊपर मैंने फोटोज़ लगाई है फूड की, कि एक आप एक साइड मैंने फ्रूट्स लगाए, एक साइड आपका नॉर्मल खाना जो होता है दाल सब्जी रोटी, दैट इज़ योर फूड। अब देखिए क्या है आपका नेक्स्ट स्लाइड में, सोर्सेज ऑफ फूड, मतलब फूड के स्रोत कौन कौन से हैं। द प्राइमरी सोर्स मतलब द मेन सोर्स, मुख्य source. The primary source of food for humans are plants and animal, मतलब जो मुख्य सोर्स है फूड का वो किस ह्यूमन के लिए वो है प्लांट्स और animals. Some microbes are also use to produce food. देखिए माइक्रोब्स कौन होते हैं, माइक्रोब्स स्मॉल लिविंग ऑर्गेनिज्म जिन्हें आप माइक्रोस्कोप से देख सकते हो, मतलब अपनी आंखों से नहीं देख सकते, आप देख सकते हो तो सिर्फ माइक्रोब से, मतलब माइक्रोस्कोप से। तो some microbes are also use to produce food, मतलब कुछ माइक्रोब्स हैं वो भी क्या करते हैं, वो भी हेल्प करते हैं यूज टू है प्रोड्यूस को, फूड को प्रोड्यूस करने के लिए। अब देखिए नीचे एक छोटा सा टेबल दिख रहा होगा आपको, sources of food, plant sources, animal sources and microbial sources. तो देखिए प्लांट सोर्सेज हम क्या इंक्लूड करते हैं, पार्ट्स ऑफ प्लांट जैसे स्टेम हो गई, रूट्स हो गई, लीव्स हो गई, फ्लावर्स हो गई, फ्रूट्स हो गए, वेजिटेबल हो गई एंड नट्स हो गई। जैसे आप नीचे पिक्चर में देख सकते हो नट्स है, स्पिनिच है, इसमें ड्राई फ्रूट्स है, तो that is your plant sources. अब एनिमल सोर्सेज में क्या है, एनिमल सोर्सेज क्या इंक्लूड करता है आपका milk, honey, fish, meat etcetera. जैसे आप नीचे देख सकते हो ये चिकन की फोटो है, ये एग्स की फोटो है, that is your animal sources. अब माइक्रोबल सोर्सेज कौन से होते हैं, ईस्ट हो गई, मशरूम्स हो गई, एल्गी हो गई, बैक्टीरिया हो गई। देखो आपको मैंने फोटो दिखाई है मशरूम की, मतलब these are your microbial sources. तो तीन वे में होता है आपके plant sources, animal sources and microbial sources. Plant में हम इंक्लूड करते हैं आपके stem, roots, leaves, flower, nuts. Animal में हम milk, honey, chicken, fish etcetera. Microbial में हम ईस्ट हो गए, मशरूम हो गई, एल्गी हो गई, बैक्टीरिया हो गई। That is your sources of food, जो हम तीन कैटेगरी में डिवाइड करते हैं plant sources, animal sources and microbial sources. देखिए अब हम पढ़ेंगे कंपोनेंट्स ऑफ फूड के बारे में, मतलब फूड के कितने क्या अंग होते हैं। तो देखिए क्या लिखा है, food items consist of varying, मतलब वेरिंग मतलब अलग अलग amount of nutrient which are listed below, मतलब जो फूड आइटम है वो अलग अलग अमाउंट ऑफ न्यूट्रिएंट प्रोवाइड करते हैं जो लिस्टेड नीचे लिखे हुए हैं। क्या लिखा हुआ है, पहला है आपका कार्बोहाइड्रेट्स, सेकंड है आपका फैट्स, थर्ड है आपका प्रोटीन्स, फोर्थ है आपका विटामिन्स और विटामिन्स दोनों सही है, फिफ्थ है आपका मिनरल्स। आगे देखिए क्या लिखा है, मतलब ये पांच चीज़ें हैं जो आपके फूड में पाई जाती हैं। फिर है food also contains dietary fibres and water which are needed by our body. देखिए डाइटरी फाइबर्स एंड रफेज क्या होता है, is the portion of plant, एक, एक ऐसा पोर्शन होता है प्लांट का जो फूड में से ड्राइव्ड होता है और जिन्हें हम कंप्लीटली जो ब्रोक डाउन नहीं हो सकते, मतलब वो डाइजेस्ट नहीं कर पाते हमारे enzymes, that is your dietary fibres and water which are needed by our body. मतलब जो फूड है वो क्या कंटेन करते हैं, डाइटरी फाइबर्स एंड वाटर। जैसे आपने अभी सीजन का टाइम हो रहा है तो अभी आपको वो देखा होगा आपने वाटरमेलन, वाटरमेलन में बहुत ज़्यादा पानी होता है, तो दैट इज वही बताया गया जो फूड कंटेन होते हैं डाइटरी फाइबर्स और वाटर विच आर नीडेड, जो हमारी बॉडी के लिए बहुत ज़रूरी होता है। देखिए ये पार्ट आपका था फूड के बारे में। अब हम जो नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे, आपकी जो नेक्स्ट क्लास होगी वो आपकी क्लास होगी जो जो पांच हमने कंपोनेंट पढ़े हैं फूड के, मतलब इनका क्या रोल है, क्या रोल प्ले करते हैं एक न्यूट्रिएंट के हिसाब से, मतलब रोल ऑफ वेरियस न्यूट्रिएंट, मतलब इन न्यूट्रिएंट का क्या रोल है फूड में। जैसे आपका कार्बोहाइड्रेट्स है, मोनोसेकेराइड्स में होता है, फिर ओलिगोसेकेराइड्स में होता है, दैट इज। तो हम ये डिटेल कन्वर्सेशन अब जो करेंगे आपकी नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। अगर आपको कुछ डाउट हो इस वीडियो के अकॉर्डिंगली, मतलब कुछ क्वेश्चन चीज़ें समझ में ना आ रहा हो, क्योंकि थोड़ी साइंस है तो साइंटिफिक टर्म भी होती है, अगर कुछ चीज़ समझ में ना आई हो आपको, वैसे मैंने कोशिश किया है कि मैं जितना सिंप्लीफाई करके आपको समझा सकूँ और थोड़ी सिंपल लैंग्वेज ही यूज़ करी है मैंने, ज़्यादा डिफिकल्ट लैंग्वेज नहीं यूज़ करी है, लेकिन हाँ कुछ जो इनके साइंटिफिक टर्म्स है वो तो आई एम सॉरी बच्चों, वो साइंटिफिक वे में ही बोले जाएंगे, तो मैं ट्राई करूँगी उसको भी थोड़ा आपको सिंप्लीफाई करूँ कि ब्रेक डाउन करूँ ताकि आपको समझ में आए अच्छे से, ठीक है। अगर कोई डाउट हो आपको इस वीडियो की रिकॉर्डिंग या कुछ चीज़ समझ में ना आई हो तो डू लेट मी नो, नीचे कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताओ कि मैम मुझे इस चीज़ समझ में नहीं आई है, can you explain one more time, तो आई विल डेफिनेटली ट्राई कि मैं आपको एक बार और समझाऊँ। एंड अब भी मैंने आपको फूड पढ़ाया तो मैं उसके अकॉर्डिंगली आपको एक क्वेश्चन देती हूँ, आप मुझे बताओ इसका आंसर क्या है। देखिए पहला क्वेश्चन है आपका कि what are the primary source, मतलब प्राइमरी सोर्स क्या है फूड के, मतलब what are the primary source of food. तो आप मुझे टाइप करके बताओ कि इसका आंसर क्या है। I am not giving you any option, just go through the slide once again and see and check what the answer is, ठीक है। एक बार क्वेश्चन दोबारा सुन लीजिए, what are the primary sources of food for humans, that is your question. तो आप मुझे बताओ इसका आंसर क्या है नीचे कमेंट बॉक्स में टाइप करके। Till then keep studying and keep safe and thank you for watching this video.